Hellow Doston, आप सभी को स्वागत है फिर से मेरे एक नई वीडियो पर। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि छत पर किस तरह एकदम सुंदर और मस्त तरीके से आप पाइपलाइन डाल सकते हो Wiring करने के लिए। तो एक भाई का एक सवाल भी था मेरे से कि भाई अगर मैं अपना घर आपको दो Wiring करने के लिए तो मेरे घर को लाइट से किस तरह डेकोरेट कर सकते हो। तो उस भाई को मैं बताना चाहता हूँ कि भाई मुझे आप एक मौका दे करके देखो, मैं आपको निराश नहीं करूँगा। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कि छत पे किस तरह एकदम मस्त और बढ़िया तरीके से पाइपलाइन डाल सकते हो। तो उसी के बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं, यानी तो इसी के साथ में हम लोग अपना वीडियो को करते हैं स्टार्ट।
जैसे कि मैं आप सबको दिखा रहा हूँ, जो दाहिने साइड में थ्री फोर का पीवीसी पाइप गया है, ये वाला हम लोग का पहला एमसीबी सर्किट है, जो कि ये देखिए डीप आरजे लगाए हैं, यानी कि फॉल सीलिंग लाइट लगने वाला है। तो सेंटर में फैन बॉक्स और चारों ओर आपको दिखाई दे रहा होगा डीप आरजे लगाए हैं, जहाँ पर फॉल सीलिंग लाइट लगेगा। तो पीछे और एक पाइप ड्रॉप हुआ है, ये हमारा कंट्रोल बोर्ड है। और इसी के साथ में ए, सामना को और फ्रंट को और एक पाइप ड्रॉप हुआ है, ये हम लोग का बॉल पॉइंट लगेगा दोस्तों। और मैं आपको दिखाता हूँ लेफ्ट रूम। तो ये देखिए लेफ्ट रूम और राइट रूम, तो ये दोनों आपस सर्किट जो ये पाइप ड्रॉप नीचे हुआ है, इसमें दीवार में कटिंग होकर के इस पाइप ड्रॉप से कनेक्ट हो चुके हैं। तो ऐसा करके हम लोग का जो सर्किट है ये दोनों रूम का एक सर्किट बन जाता है, यानी कि एक M C B three four pipe का जो आपको दिखा रहे हैं, ये देख लें फास्ट वाला। एंड दोस्तों आपको मैं अभी दिखा रहा हूँ दूसरा सर्किट जो कि सेंटर से होते हुए ये देखिए आगे जा रहा है। तो ये रहा हम लोग का सेकेंड एमसीबी जो कि सेंटर में हम लोग लगा चुके हैं फैन बॉक्स। एंड दोस्तों आपको जैसे कि दिखाई दे रहा होगा चार डी पर्जे लगा चुके हैं कोना कोना में, ये हम लोग का फॉल सीलिंग लाइट लगने वाला है। तो इसी के साथ हम लोग का जो आगे ड्रॉप हुआ है ये हम लोग का झरका में जाएगा, यानी कि वहाँ पर भी कूलर लगेगा, तो उसके लिए हम लोग पाइप ड्रॉप कर चुके हैं। तो देखिए इस तरह करके हम लोग का जो फॉल सीलिंग लाइट लगाने के लिए चार चार डी पर्जे लगा चुके हैं कॉर्नर कॉर्नर में। तो इस फैन बॉक्स से देखिए, इस फैन बॉक्स से नीचे पिछले को जो पाइप ड्रॉप हुआ है ये कंट्रोल बोर्ड जाएगा। एंड दोस्तों जो फैन बॉक्स से राइट साइड में जो गया देखिए ये अगले वाला रूम में कनेक्ट हो चुका है, यानी कि ये वाला दूसरा सर्किट, मैंने दो रूम का एक सर्किट दे रहे हैं हम लोग। तो इसमें से कनेक्ट होकर के डी पर जैसे कनेक्ट होकर के फैन बॉक्स में कनेक्ट हो चुका है। और फ्रंट की ओर एक पाइप ड्रॉप हुआ है जो कि कंट्रोल बोर्ड लगेगा। और ये देखिए बैक साइड में होते हुए यहाँ पर एक पाइप ड्रॉप हुआ है, तो ये हमारा बॉल पॉइंट भी लग सकता है या तो कंट्रोल बोर्ड भी लग सकता है। देखते हैं पार्टी का जो कहना होगा वही लेट हम लोग वहाँ पर लगा देंगे। आपस में दोनों फैन बॉक्स से कनेक्ट हो चुके हैं। और वैसे भी ये वीडियो जो हम लोग का शूट हो रहा है शाम की टाइम में शूट हो रहा है, यानी कि हम लोग का काम खत्म हो उसके बाद मैं शूट कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन आपको अच्छे से बता दूंगा दोस्तों।
एंड दोस्तों आपको मैं दिखा रहा हूँ थर्ड सर्किट जो कि ये फ्रंट की ओर गया है। ये देखिए ये डीप आरजे में कनेक्ट होके ये हमारा फैन बॉक्स में कनेक्ट हो चुका है। तो इसका भी सेम सिचुएशन है, चार डीप आरजे लगा चुके हैं। और ये देखिए ये डीप आरजे से एक नीचे पाइप ड्रॉप किए हैं, जहाँ जो कि हम लोग का कंट्रोल बोर्ड लग सकता है या तो बॉल पॉइंट लग सकता है। इस सामने की तरफ एक पाइप ड्रॉप कर दिए हैं क्योंकि उधर दरवाज़ा है। और देखिए हम लोग यहाँ पर डीप आरजे से दो लेफ्ट की और लेफ्ट की एक और राइट की एक पाइप जो गया है, आपस में कहीं पर जाम हो जाएगा बोल करके दो पाइप हम लोग कनेक्ट कर चुके हैं। और ये जो छज्जा निकला है इसमें हम लोग का जो कि फॉल सीलिंग डिजाइन डिजाइन वाला लग सकता है, यानी कि लगेगा। तो इसके लिए पूरा स्ट्रेट बिछा दी है पाइप और यहाँ पर कलरफुल लाइट लगेगा। उसी तरह राइट साइड में भी कलरफुल लाइट लगाने के लिए इधर आरजे बॉक्स में बैठ चुका है इस इस पॉइंट से लास्ट पॉइंट तक। तो इस तरह करके हम लोग का जो थर्ड रूम का Wiring हो गया है, समझ लीजिए कंप्लीट। यानी कि इस फैन बॉक्स से अभी अगले रूम में, यानी कि देखिए इस रूम पे जाएगा, यानी कि ये वाला हम लोग का थर्ड सर्किट। देखिए इसका भी सेम हालत है, इसका भी चार आपको डी पर लगा चुके हैं, आपको पता ही है। उसके बाद आप देखिए यहाँ से इसमें फैन बॉक्स का फैन बॉक्स से कनेक्ट कर चुके हैं, आपस में वायर को पार करने में आसानी होगा बोल करके। और देखिए हम लोग सारा चीज़ को मैं आपको बता के कर चुका हूँ कंप्लीट। और आपको तो दिखाई दे रहा होगा एक लाइट पकड़ करके शाम के टाइम वीडियो शूट हो रहा है, तो फिर भी हम लोग आपको अच्छे से बताएं। और इस तरह करके हम लोग का जो
पाइपलाइन Wiring हो चुका है कंप्लीट।
कुछ जानकारी मिला तो एक कमेंट, अच्छा लगा तो share, and thanks for watching my video.